Hello friends, welcome to my channel creating wealth. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर से एक स्टॉक जिसके बारे में आज हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, जानेंगे कि कंपनी किन प्रोडक्ट्स में डील करती है, कंपनी के आगे क्या Future plans हैं और Future plans को देखते हुए कंपनी के शेयर का क्या Target हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। कंपनी का नाम है Airtel. Airtel आप जानते ही हैं, Bharti Airtel इस समय पे यही एक कंपनी है जो जमदारी दिखा रही है जियो के सामने और उनसे बिल्कुल कड़ी टक्कर ये कंपनी ले रही है। न्यू थिंग्स ये लॉन्च करती रहती है, तो उसमें ये कंपनी अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस दिखाने में लगी हुई है। आप देखेंगे इनकी जो प्रीपेड प्लान्स हैं एंड साथ के साथ आप देखेंगे पोस्टपेड भी सर्विसेज ये प्रोवाइड कराते हैं, ब्रॉडबैंड भी सर्विसेज ये प्रोवाइड कराते हैं, डीटीएच भी सर्विस प्रोवाइड कराते हैं एंड साथ के साथ इन्होंने जो है Airtel बैंक जो है इनकी वो भी ये प्रोवाइड कराते हैं। तो कंपनीज के पास में आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे कंपनी अपने जो पोर्टफोलियो है उसको इंक्रीज करने में लगी हुई है, डिजिटलाइजेशन करने में लगी हुई है, डिजिटलाइजेशन से रिलेटेड प्रोडक्ट्स को पोर्टफोलियो एक बनाने में लगी हुई है, जिससे कि जो एलिट जो क्लास के जो कस्टमर्स हैं, जो हाई रैंक्ड वाले जो कस्टमर्स हैं, हाई प्रोफाइल जो कस्टमर्स हैं, उनके लिए सर्विसेज, बेटर सर्विसेज ये प्रोवाइड करा सकें। तो आप देख सकते हैं उसके लिए कंपनी लगी हुई है और अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस ये कंपनी दिखा रही है और आने वाले टाइम में भी ये कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा सकती है। गेट प्रायोरिटी आप देखेंगे, get priority health care at home with a free three month Apollo circle membership on your recharge. तो इस तरीके की कंपनी ना जो सर्विसेज जो प्रोवाइड करा रही है, जो ऑफर्स जो प्रोवाइड करा रही है, उससे इनके जो शेयर है, जो सब्सक्राइबर है, वो बढ़ते हुए आगे आने वाले टाइम में नजर आ सकते हैं। आप देखेंगे watch latest movie on G Plex with Airtel digital TV and switch to postpaid. तो इस तरीके की जो ये और रोल ओवर डेटा, तो रोल ओवर डेटा जो है उसमें नहीं मिलता है, जियो में नहीं मिलता है। पोस्टपेड का कनेक्शन अगर आप लेंगे तो, लेकिन इसमें पोस्टपेड के कनेक्शन में आपको रोल ओवर डेटा मिलेगा। तो जिस तरीके की ये जो थिंग्स जो दे रहे हैं, be on a network that gives you VIP treatment. आप देख सकते हैं कंपनी जिस तरीके की जो सर्विसेज जो दे रही है ना, जिससे आने वाले टाइम में ये कंपनी जियो को मात देती हुई दिख सकती है या उनके लेवल की ये टक्कर दे सकती है, उनको टक्कर दे सकती है, जिस तरीके की ये भी जो सर्विसेज हैं वो लॉन्च कर रहे हैं। हालांकि जियो के आने से इन कंपनीज के दाम काफी घट गए, नहीं तो ये कंपनीज पहले काफी अच्छा खासा एक अमाउंट लेती थी एक जीबी डेटा और दो जीबी डेटा देने के लिए, लेकिन अब इन्होंने भी इनको भी दाम घटाने पड़े। और आने वाले टाइम में फाइव जी में देखते हैं कि जियो इन कंपनीज से कैसे टक्कर लेती है। और बस ओनली एक यही कंपनी है, वोडाफोन आइडिया तो पहले ही उनको काफी धूल चटा दी है जियो ने, बस एक यही कंपनी बची है जो एक अच्छा खासा एक दमखम रख रही है। लेकिन आने वाले टाइम में ये कंपनी भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस दिखाएगी डिजिटल इंडिया की जो थीम है उसके रिगार्डिंग। और आप देखेंगे इनके जो Result है उनमें ये लग भी रहा है, दिख भी रहा है। हालांकि कंपनी के पास में काफी अच्छा खासा एक लॉस आ चुका है, एक डेप्ट आ चुका है, उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। Bharti Airtel post quarterly revenue 25,747 crore. आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर सेवनटीन साढ़े सत्रह परसेंट का इनको जंप देखने को मिला है। India बिजनेस जो है वो रेवेन्यू बढ़ रहा है एंड Mobile Services का भी रेवेन्यू बढ़ रहा है, Airtel बिजनेस जो है वो भी बढ़ रहा है एंड होम बिजनेसेस से भी इनको ग्रोथ देखने को मिल रही है। कंसोलिडेटेड इबिटदा भी देखेंगे तो उसमें भी जंप देखने को मिला है एंड India का इबिटदा भी देखने को अच्छा खासा एक जंप मिला है। कंसोलिडेटेड नेट इनकम अगर आप देखेंगे तो इनको 759 करोड़ की नेट इनकम हुई है। Industry leading operational indicators underscoring strong business momentum. Mobile India 4G से इनके जो कस्टमर्स हैं वो अच्छे खासे हैं, बढ़ रहे हैं एंड Mobile India ARPU के थ्रू भी इनके जो कस्टमर्स हैं वो भी इंक्रीज हो रहे हैं। हाईएस्ट एवर कस्टमर एडिशन आप देखेंगे 274,000 in home businesses quarter 4 2021, crossing 3 million mark. Digital assets witness over 200 million digitally engaged monthly active users. Strengthen the network even further with acquisition 355 megahertz spectrum for the 18,699 crore. Bharti Airtel announced consolidated Ind AS result for the quarter four ended March 31st, 2021. तो आप देखेंगे जिस तरीके से ये company जो आगे अपने नेटवर्क को जो स्ट्रॉन्ग कर रही है, नेटवर्क को जो स्ट्रेंथ दे रही है और कस्टमर बेस जो इनका धीरे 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 बढ़ रहा है, क्योंकि ये जो स्कीम्स लेके आ रहे हैं, ये जो ऑफर्स लेके आ रहे हैं, उससे जो एलिट क्लास के जो कस्टमर्स हैं वो भी काफी अच्छे खासे एक प्रभावित हो रहे हैं और जो मिडिल क्लास के भी जो कस्टमर्स हैं वो अच्छे खासे प्रभावित हो रहे हैं। ओवरऑल कस्टमर बेस जो है इनका 471 मिलियन अक्रॉस 16 कंट्रीज। हम देखेंगे इबिटदा अच्छा खासा है, टोटल रेवेन्यू बढ़ रहा है एंड नेट इनकम जो है वो बढ़ रही है एंड टोटल केपेक्स स्पेंड इन्होंने जो किया है इस क्वार्टर में 6,846 करोड़ का। आप देखेंगे India का जो रेवेन्यू है एंड अफ्रीका के रेवेन्यू से भी इनको बढ़त देखने को मिली है। एंड India में इन्होंने 5,141 करोड़ का केपेक्स किया है एंड साथ के साथ आप देखेंगे तो अफ्रीका में इन्होंने 1,546 करोड़ का केपेक्स किया है। हाईलाइट्स अगर आप देखेंगे तो एवरी पैरामीटर पे आपको इंक्रीज होगा, इनका जो इबिटदा है, रेवेन्यू है, सब में आपको बढ़त देखने को मिलेगी। एंड क्वार्टर फोर परफॉर्मेंस जो है company की अच्छी एक खासी आई है, एक हेल्दी ग्रोथ देखने को मिली। आप देखेंगे healthy growth year on year देखने को मिली है India के रेवेन्यू से, जो फोर जी के जो कस्टमर्स हैं उनसे देखने को मिली है। तो थोड़ा लोग बाग देख रहे हैं, कुछ कस्टमर्स हैं जो जियो को छोड़ के ये, ये वाला जो नेटवर्क है फोर जी का, जो Airtel का जो नेटवर्क है उसको पकड़ रहे हैं। Airtel का आप देखेंगे Airtel business continue to accelerate its momentum with 9.7% year on year growth driven by demand for connectivity and solution across global business And domestic businesses. The company continued to expand and grow adjacent verticals such as data centers, cloud, cybersecurity, customer relationship management platforms, video conferencing, amongst other. तो एक तरीके से जो रहता है कि मोनोपोली किसी चीज के नहीं होनी चाहिए। मोनोपोली अगर हो जाती है तो उसमें क्या है कि बिजनेस जो है वो तेजी से ग्रो करता है, लेकिन वो प्राइसेस भी अच्छे खासे एक हाइक कर देते हैं क्योंकि सामने कोई रहता नहीं है। तो एक कंपनी अगर कॉम्पिटिटर है तो कॉम्पिटिटर क्या है कि अगर वो अगर कम पैसे Price रखेंगे तो वो सेकंड कॉम्पिटिटर को भी कम प्राइसेस रखनी पड़ेगी। तो मोनोपोली जरूर रहनी चाहिए। तो Bharti Airtel एंड जियो ये दो ही एक ऐसे खिलाड़ी हैं telecom services में जो अच्छी खासी एक परफॉर्मेंस बना रहे हैं और दोनों कम्पीट कर रहे हैं। तो आप देखेंगे डिजिटल सर्विसेज से भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिली है, डिजिटल टीवी से इनकी, Airtel डिजिटल टीवी से। तो उसमें आप देखेंगे यहाँ पे जो मैनेजमेंट की जो कमेंट्री आई है, our services are the digital oxygen that the country needs in this challenging time as we experience a vicious second wave of COVID-19. I am grateful to our people who are doing all they can to strengthen our network, experience and serve our customers, braving massive odds. तो आप देखेंगे इनका जो रेवेन्यू है वो ग्रो किया है, मोबाइल रेवेन्यू 4G customers के एडिशन हुए हैं। We are seeing strong momentum in our homes business with 274K net adds. The enterprise segment delivered double-digit growth. Our digital assets continues to scale and we are bringing to see strong traction in monetization and uh, monetization of these assets. तो देख सकते हैं आप अच्छी खासी परफॉर्मेंस ये कंपनी दिखा रही है और आने वाले टाइम में और अच्छी खासी परफॉर्मेंस ये दिखाती हुई दिखेगी। कंज्यूमर सर्विसेज में आप देखेंगे तो मोबिलिटी, होम ब्रॉडबैंड, डीटीएच की सर्विसेज ये प्रोवाइड कराते हैं। एंटरप्राइजेस सर्विसेज में आप देखेंगे तो voice, data and subsea cables, data centers, cloud ऐसी सर्विसेज ये प्रोवाइड कराते हैं। डिजिटल सर्विसेज में आप देखेंगे तो इनके पास में काफ़ी जो ऐप्स हैं उनके थ्रू ये प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें आप देखेंगे तो विंक का ऐप है इनका, Airtel एक्सट्रीम है, Airtel थैंक्स है, Airtel पेन पेमेंट बैंक है। तो आप देख सकते हैं अच्छी खासी इनकी leadership in largest high growth telecom market, customer base अच्छा खासा है। कंट्रीज में आप देख सकते हैं 18 कंट्रीज में इनका जो है अच्छी खासी एक प्रेजेंस है, मार्केट कैप बेहतरीन है कंपनी का। एंड नंबर सेकंड पे आती है R M S in India and number one पर आती है ट्राई वी एल आर सब्सक्राइबर में, एंड नंबर सेकंड पर है ऑपरेटर इन अफ्रीका। तो प्रीमियर डिजिटल कम्युनिकेशन कंपनी है and robust performance across all segment देखने को मिली है। आप देख सकते हैं ऑल सेगमेंट में परफॉर्मेंस अच्छी खासी देखने को मिली है कंपनी को। एंड uh, साथ के साथ the Indian telecom market has undergone significant changes. तो एट प्लेयर्स हैं, एट प्लेयर्स में जो है बस अब दो ही रह गए हैं मोस्टली अगर देखा जाए तो Airtel एंड रिलायंस का जो जियो है बस वही, तो और तो सारे उड़ ही गए हैं। बीएसएनएल थोड़ी थोड़ी अब दिखा रहा है, लेकिन अब तो उनका पहले तो अभी फोर जी का लग रहा है, जब तक फाइव जी आ जाएगा जब तक B S N L four G लगा पाएगा, लेकिन अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी आने वाले टाइम में। Airtel अब देखेंगे तो एट में से अब three plus one only just four players, Airtel, Jio, Vodafone, B S N L. तो Airtel और जियो का ही बस धाक है और तो सब खाक है इस समय पे अगर देखा जाए तो। Airtel India Mobility has seen significant improvement in operating matrices, आप देखेंगे अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को company को मिल रही है एंड आउट परफॉर्म कर रही है। जिस तरीके से company अपने जो बेस है उसको बढ़ा रही है, कस्टमर्स को, अच्छे खासे कस्टमर्स को, अपने एलिट कस्टमर्स को ज्वाइन करा रही है अपने जो फीचर्स है उसके through. Future ready spectrum holding reframed कर रही है, अपने जो एक्सपेंड कर रही है फोर जी की जो कैपेसिटी है उसको, and four G services can be launched on all of the available spectrum brands. First Indian telecom to successfully test, demonstrate and orchestrate live 5G services over a uh, commercial network. 5G services tested over existing spectrum in the 1800 megahertz band. तो आप देख सकते हैं company 5G के लिए भी ट्रायल कर रही है। आने वाले टाइम में ये company जो 5G से इनको जो परफॉर्मेंस और देखने को मिलेगी तो ये और अच्छी खासी टक्कर Airtel को दे, वो जियो को दे पाएंगे। Proactive investment to build a quality network and enhance user experience. अगर यूजर को अगर अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा, यूजर को अगर डेटा अच्छा मिलेगा और उनको नेटवर्क अगर अच्छा मिलेगा तो वो फिर Airtel जियो में नहीं जाएंगे, Airtel पे लगे रहेंगे। बेस्ट डाउनलोड स्पीड में अगर आप देखेंगे तो Airtel सबसे ऊपर है, नंबर वन रैंक पर है ऊकला के थ्रू। एंड India में भी ये धीरे धीरे केपेक्स कर रहे हैं जिससे कि ये world class network बना पाए। आप देख सकते हैं targeting high quality customers through innovative services, जो मैंने आपको बताई इनोवेटिव सर्विसेज ले लेके आ रहे हैं। इन आप देख सकते हैं bundled pricing plan, attractive propositions, Airtel Thanks के थ्रू ये लॉयल्टी प्रोग्राम्स लेके आ रहे हैं। And Airtel home quad play platform के थ्रू आप देख सकते हैं Airtel बिजनेसेस जो हैं इन्होंने जो ये लॉन्च किए हैं तो उनसे कंपनीज को काफी अच्छा खासा फायदा देखने को मिल रहा है। And building a high growth digital services ecosystem, एक डिजिटल सर्विस इकोसिस्टम ये company बना रही है जिससे कि, उम, कस्टमर्स को कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो और वो डिजिटल जो थीम है उस पर वर्कआउट कर सके, लैक ना करे कहीं भी। Comfortably navigated external challenges over the last year, आप देख सकते हैं उनको इन्होंने सही तरीके से लिया है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होने दी है और सस्टेन किया है। Airtel Africa track record of consistent delivery, आप देखेंगे अच्छी खासी डिलीवरी मिल रही है और वहां से इनको जो है रेटिंग भी अच्छी खासी मिली है। Ready access to capital market and strong asset monetization track record देख सकते हैं आप। Improving credit outlook reflected on bond prices.
Summary, rapidly growing market share with secular 4G growth, 5G से भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखेगा। Peak capex investment are already done, industry consolidation three plus plus one player market, Airtel India leader is VLR subscriber. And आप देखेंगे strong acquisition capabilities translating into revenue momentum and operating leverages, non mobile and digital service providing additional growth levers, comfortable and diversified leverage profile and solid balance sheet. Sustainability है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है company को, और आने वाले टाइम में company अच्छी खासी परफॉर्मेंस दिखाती हुई नजर आएगी, डेप्ट को भी ये कम करती हुई नजर आएगी। आप देखेंगे यहाँ पे अभी मई की न्यूज है, Jio continues to lose lose activates active subscriber. फरवरी में भी अच्छा खासा ये देखने को मिला था। मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी के थ्रू जो जियो के जो कस्टमर्स हैं वो इस समय पे Bharti Airtel में जा रहे हैं और उनसे अच्छी खासी परफॉर्मेंस Bharti Airtel को देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं Bharti Airtel beats Reliance Jio to add most active users for third straight month. तो देख सकते हैं Bharti Airtel का जो सब्सक्राइबर बेस है वो गेन कर रहा है, क्योंकि ये जो लॉन्च जो कर रहे हैं, न्यू थिंग्स जो लॉन्च कर रहे हैं, इनोवेटिव थिंग्स जो लॉन्च कर रहे हैं, तो उनसे कस्टमर्स को अच्छा खासा एक सपोर्ट मिल रहा है, कस्टमर्स को अच्छी खासी एक जो है सर्विसेज मिल रही हैं। तो जाहिर सी बात है कि लोग बाग Airtel को चूज कर रहे हैं। और आप देखेंगे, मैं आपको बता दूं इनके ऊपर कितनी इस समय पे जो डेप्ट है Airtel के ऊपर, मैं आपको बताऊंगा अभी आगे आने वाले टाइम में। आप देखेंगे मैक्सिमम रिटर्न इनका, आप देखें शेयर ने यहीं के यहीं कंसोलिडेशन किया है। जियो के आने के बाद में शेयर ऐसा नहीं है कि शेयर बिल्कुल धड़ाम सीना नीचे आ गया हो, ऐसा नहीं है, इसने सस्टेन करके दिखाया है इस थिंग्स में। आप देखेंगे यहाँ पे जी, जब से ये जियो लॉन्च हुआ 2016 से, तब से आप देखेंगे तो शेयर ऊपर भी गया, उसके बाद में शेयर ने यहीं के यहीं एक परफॉर्मेंस दिखाई है। और आप देखेंगे तो अपने बिल्कुल जस्ट लाइफ टाइम हाई के करीब ही है शेयर। और 93% एनालिस्ट बोल रहे हैं शेयर को बाई करने के लिए। सेक्टर पी माइनस में है तो इनका भी रेशियो माइनस में ही चल रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में ये company पॉजिटिव ट्रेंड में आएगी और पॉजिटिव ट्रेंड में ये अच्छे खासे परफॉर्मेंस करके दिखा सकती है। मैं आपको बता दूं किस तरीके से हमको ये शेयर कहाँ पे इसको हमें परचेस करना चाहिए and long term and short term में इनके क्या Target हो सकते हैं। तो ये हम एक बार फिबोनाची टूल के थ्रू इसको देखेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने काफी टाइम तक ये कंसोलिडेशन के फेज में रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी टाइम तक कंसोलिडेशन इन्होंने किया है। ये देखेंगे यहाँ पे इस शेयर ने अच्छा खासा एक जंप दिखाया, फिर वहां पे कंसोलिडेशन में काफी टाइम तक रहा। यहाँ पे इस शेयर ने आप देख सकते हैं ये वाला जो हाई है, ये वाले हाई को इन्होंने क्रॉस कर दिया है और इन्होंने एक न्यू हाई यहाँ लगाया है। और यहाँ से अगर आप देखेंगे, जब ये शेयर 2020 में डाउन गया था एंड डाउन जाने के बाद में इस शेयर ने बहुत जल्दी ऊपर जंप लिया, तो हम ये वाला बेस लेके चलेंगे जो इन्होंने 2020 में जो बनाया है। 2020 का बेस लेके हम एक बार देखते हैं शेयर ऊपर जो जा रहा है। आप देखेंगे यहाँ पे ये वाला हम जो बेस लेके चलेंगे एंड uh, साथ के साथ अब 2019 का भी हम बेस नहीं, एक एक साल के लिए अगर हम देख रहे हैं तो 2020 का बेस हम लेके चल सकते हैं। यहाँ का जो बेस है, इस बेस के थ्रू अगर आप देखेंगे तो शेयर इसका ये वाला जो बेस है, क्योंकि मार्च में तो बिल्कुल ही ड्यू टू कोरोना नीचे आ गया था सारा का सारा सिस्टम, अप्रैल में थोड़ा सा फिर सुधरने लगे थे, तो अप्रैल का बेस हम लेके चलेंगे। तो अप्रैल से अगर आप देखेंगे तो शेयर ने अपना बुलिश ट्रेंड में भी ये शेयर लौटा था 38.2 परसेंट की रेजिस्टेंस के ऊपर, लेकिन फिर से आप देखेंगे तो यहाँ पे ये 50 परसेंट की रेजिस्टेंस को नीचे कट नहीं कर रहा है। आप देखेंगे तीन महीने से जस्ट उसी के आसपास ही है। पॉसिबिलिटी जब तक ये शेयर आप देखेंगे तो 490 के नीचे जब तक ये शेयर नहीं आता है, जब तक आप इसमें बने रह सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। 490 के नीचे अगर ये शेयर आता है तो पॉसिबिलिटी है कि ये शेयर फिर से नीचे जाता हुआ दिखे और या यहीं पे ही ये कंसोलिडेशन करता हुआ दिखे। और तो आपको ये जो शेयर लेना है, पहले एक बार कंफर्मेशन आ जाए, पाँच सौ चालीस रुपए के ऊपर आप इस शेयर को परचेस कर सकते हैं और एक नीचे आपको जस्ट एक स्टॉप लॉस लगा के रखना है, वो है आपको चार सौ पिचहत्तर रुपए का। चार सौ पिचहत्तर रुपए का एक स्टॉप लॉस लगा के 540 के ऊपर आप इसे परचेस कर सकते हैं। आने वाले टाइम में ये शेयर यहाँ से आपको 50-60 परसेंट का रिटर्न जरूर ये यहाँ से दिखा सकता है। अगर आप यहाँ से इसको परचेस करेंगे तो बड़े ही आराम से ये आपको साढ़े सात सौ आठ सौ रुपए तक के दर्शन करा सकता है, लेकिन इसमें टाइम लग सकता है। लेकिन जिस तरीके से फाइव जी जो आगे लॉन्च होगी तो फाइव जी से इन इस कंपनी को भी अच्छा खासा फायदा आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। डिजिटलाइजेशन से अच्छा खासा फायदा इन कंपनी इस कंपनी को भी देखने को मिलेगा ही मिलेगा आने वाले टाइम में। एंड uh, मैं आपको वीकली बता दूं, वीकली ये कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस दिखा रही है। आप देखेंगे ये शेयर ने यहाँ पे एक रिसेंटली हाई लगाया और ये रिसेंटली हाई लगाने के बाद में ये फिर से नीचे गया है। और आप देखेंगे यहाँ पे ये वाली जो कैंडल बन रही है, एक एक वीक की कैंडल बन रही है। ये वाली जो वीक की कैंडल बनी है, आप देखेंगे ऊपर से ही बिल्कुल ये रेड कैंडल बढ़ती हुई, भर, भरी हुई बनी है। तो जब तक ये शेयर 61.8 परसेंट की रेजिस्टेंस के ऊपर नहीं जाता, जो है 580 रुपए के ऊपर, 580 रुपए के ऊपर जब तक ये नहीं जाता, उससे पहले आप बिल्कुल भी इसे ना परचेज करें, क्योंकि ये देख सकते हैं आप अपने बुलिश बियरिश ट्रेंड में फिर से लौट गया है। तो 580 रुपए के ऊपर आपको इसको परचेस करना है, उससे पहले आप इसमें हाथ ना डालें। 580 पे अगर आप इसे परचेस करेंगे तो ये शेयर आने वाले टाइम में आपको डेढ़ से दो महीने के अंदर ये शेयर आपको छह सौ छह सौ पचास से छह सौ अस्सी रुपए तक जाता हुआ दिख सकता है। लेकिन पहले आप इसे बुलिश ट्रेंड में जाने दें, तभी आप इसे परचेज कीजिएगा। अदरवाइज ये शेयर थोड़ा सा हो सकता है यहाँ पे और टाइम बिताए, कंसोलिडेशन का और टाइम ले, क्योंकि इसमें ये वाली जो कैंडल बन रही है रेड वाली, ये कैंडल आप देखेंगे तो इसने काफी टाइम की जो कंसोलिडेशन है उसके भी नीचे ये शेयर जाता हुआ दिख रहा है। तो फ्रेंड्स अभी आप इसमें हाथ ना डालें, अभी थोड़ा सा टाइम लें, पहले इसको थोड़ा परफॉर्मेंस करने दें, अपने लाइफ टाइम हाई को इसको छूने दें शॉर्ट टर्म के लिए, तब आप इसमें परचेज करें। लॉन्ग टर्म के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि कहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं। आप देखेंगे तो फाइव की फेस वैल्यू है, वन फोर्टी फोर की इनकी बुक वैल्यू है। एंड uh, साथ के साथ जो ब्रोकरेज फर्म्स हैं जो दे रहे हैं आपको देख सकते हैं सात सौ रुपए के ऊपर के Target प्राइसेस दे रहे हैं। डिविडेंट में अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी में इन्होंने डिविडेंट दिया है। एंड नेट प्रॉफिट में अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट इनका माइनस में ही चल रहा था। अब दिसंबर में एंड मार्च में इनका जो है नेट प्रॉफिट अब सुधरता हुआ दिखा है। एनुअली अगर आप देखेंगे तो एनुअली कंपनी ने आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी इनका जो है माइनस में गया है और धीरे धीरे इनका प्रॉफिट भी घटा है। आप देख सकते हैं सोलह में अच्छा खासा, सत्रह में फिर बिल्कुल डाउन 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 और अब माइनस में पहुंच गई है कंपनी, आप देख सकते हैं। तो थोड़ा सा प्रॉब्लम कंपनी के सामने अभी फोकस ये कंपनी कर रही है। डेप्ट भी अगर आप देखेंगे तो कंपनी की डेप्ट भी अच्छी खासी इनको डेप्ट बढ़ रही है। डीआईआई को भरोसा है, एफआईआई को अच्छा खासा एक इन पे बिलीव है। तो आने वाले टाइम में ये कंपनी अच्छी खासी परफॉर्मेंस यहाँ से दिखाती हुई नजर आएगी। एंड uh, साथ के साथ आप देखेंगे तो इनकी जो आरओई है वो भी माइनस में चल रही है। एंड डेप्ट देख सकते हैं आप, डेप्ट है कंपनी के पास में, वोडाफोन आइडिया के पास में तो और जबरदस्त डेप्ट है। तो धीरे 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 डेप्ट को कम करते हुए देखेंगे, न्यू जो इनोवेटिव आइडियाज हैं उनको लॉन्च करते हुए देखेंगे, ये शेयर यहाँ से अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस दिखाने के लिए रेडी आने वाले टाइम में हो सकता है। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.